Hello friends, welcome to food fest with family and friends. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Ganesh Chaturthi के अवसर पर Fried Modak की recipe, जिसे कि हमने आटे से बनाया है और ये बहुत ही हेल्दी modak हैं और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगेंगे ये। तो चलिए इसे बनाते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है 1 कप गेहूं का आटा और उसके साथ 1/4 कप लिया है मैंने मैदा। मैदे से थोड़ा क्रिस्पीनेस बढ़ जाएगी इसीलिए। और एक चुटकी के लगभग मैंने इसमें डाला है नमक और 2 टेबल स्पून ऐड किया है Desi ghee. और इसे ऐड करने के बाद इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आटे में घी अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए। तो ये देखिए घी आटे में अच्छे से मिक्स हो गया है। और अब इसमें मैंने थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड किया है। मैंने टोटल यहाँ पे हाफ कप पानी लिया है और थोड़ा-थोड़ा करके इसका एक डो बना लेंगे। और डो बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं करना है, बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं करना है, पूड़ियों के आटे की तरह होना चाहिए। और ये देखिए डो तैयार हो गया है और उसको मैंने कुछ देर ढक के रख दिया है। तब तक करी है बाकी की तैयारी। तो यहाँ पर मैंने 1 कप लिया है ग्रेट किया हुआ ताज़ा coconut और इसे हल्का सा भून लेंगे जिससे कि इसका जो मॉइस्चर है वो ड्राई हो जाए। और अब इसमें ऐड किया है 1 कप से थोड़ा कम गुड़। गुड़ हमने बराबर नहीं लिया है नारियल के, थोड़ा कम लिया है क्योंकि फ्राई करते टाइम modak से बाहर ना आ जाए इसीलिए। और ये देखिए मिक्स हो गया है गुड़ अच्छे से coconut में। मैंने यहाँ पे कुछ Dry fruits लिए हैं, आप अपनी चॉइस के Dry fruits लें, काजू, बादाम और कुछ सीड्स, और इन्हें मिक्स कर लेंगे अच्छे से। और साथ में थोड़ा सा ऐड किया था इसमें Elachi powder 1/4 टीस्पून के लगभग। और ये देखिए सभी Dry fruits अच्छे से मिक्स हो गए हैं। मैंने यहाँ पे फ्लेम ऑफ कर दी है और उसको ठंडा करने एक प्लेट में रख दिया है। और ये देखिए अभी हमारा आटा भी अच्छे से तैयार हो गया है और इसे फिर से दोबारा से थोड़ा सा गूँथ लेंगे। और ये देखिए इसको हमने इस तरीके से इसके छोटे-छोटे लोइयाँ हम बना लेंगे नींबू के साइज की। ये देखिए सारी लोइयाँ हमारी बन गई हैं 1 कप आटे से। और अब इसको हम इस तरीके से गोल-गोल पेड़े बना लेंगे और बेलन से बिना घी और बिना आटा लगाए इस तरीके से बेल लेंगे। इसको बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं बेलना है, पूड़ी की तरह बेलकर इसको हथेली पे रख के इसमें हम अपनी जो फिलिंग हमने तैयार की थी coconut एंड Dry fruits की, वो इसमें भर लेंगे। ड्राई और को फिलिंग उतनी ही भरेंगे जितना कि बाहर ना निकले, बहुत ज़्यादा कम भी नहीं भरनी है, बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा भी नहीं भरनी है, आसानी से बंद हो जाएं। और ये देखिए इस तरीके से हम साइड से इनको बंद करते हुए इनको किनारों से इस तरीके से इनके किनारे इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे।
और किनारे नीचे से ऊपर तक लंबाई में अच्छे से फोल्ड करने हैं। और फिर ये जो अंदर वाला एरिया है, इन सारे अंदर वाले एरिया को आपस में मिला के इसको हम अच्छे से पहले बंद कर लेंगे और फिर किनारों को इस तरीके से इकट्ठा करके ऊपर की तरफ एक नोक बना लेंगे। ये देखिए इसका एक कोन जैसा बना लिया है और इनको हम modak का अच्छे से शेप दे देंगे। ये देखिए हमारा modak बनके तैयार हो चुका है। ये हाथ से बना हुआ modak है। ये देखिए कितना अच्छा शेप आया है इसका। और इसी तरीके से हम बाकी के सभी modak भी तैयार कर लेंगे। फिलिंग का ध्यान रखना है कि ना बहुत ज़्यादा कम हो, ना बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा भरना है इसमें, जिससे कि बाहर निकल जाए। ये देखिए अच्छे से हम किनारों को बंद कर लेंगे, जिससे कि फ्राई करते टाइम फिलिंग बाहर ना आए। ये देखिए हमारे सभी modak एक बार में सेकने के लिए तैयार हो गए हैं। और यहाँ पे मैंने लिया है कढ़ाई में ऑयल। आप इसे घी में, ऑयल में, किसी में भी फ्राई कर सकते हैं। और इसको गर्म होने पर इसमें हमने modak डाल दिए हैं फ्राई होने के लिए। और इनकी फ्लेम हमें गैस की लो टू मीडियम ही रखनी है, बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम नहीं रखनी है। हाई फ्लेम में ये बाहर से तो सिक जाएंगे पर अंदर से कच्चे ही रह जाएंगे, तो इसीलिए लो टू मीडियम फ्लेम पर ही इन्हें लगातार इधर उधर करते हुए, चलाते हुए हमें इनको फ्राई कर लेना है। और ध्यान रखना है कि सभी साइड बराबर सिक जाएं, नहीं तो क्या होगा कि कुछ साइड तो ज़्यादा सिकी होंगी या कुछ साइड कम सिकी होंगी, जो कि ना तो देखने में ही अच्छे लगेंगे और ना ही खाने में। तो इसीलिए इनको सभी साइड से बराबर बराबर पलटते हुए, सेकते हुए हमें फ्राई कर लेना है गोल्डन ब्राउन होने तक। और लो टू मीडियम फ्लेम पर सेकने से ये अंदर से भी पक जाएंगे और बाहर से भी। तो ये देखिए धीरे धीरे ये हमारे फ्राई होने लगे हैं, हल्का गुलाबीपन आने लगा है। और ये देखिए लगातार फ्राई करते हुए, चलाते हुए, अलट पलट करते हुए हमने अपने modak तैयार कर लिए हैं। देखिए कितना अच्छा कलर आया है, गोल्डन ब्राउन हो गए हैं और एकदम कुरकुरे हो गए हैं। तो अब हम इन्हें ऑयल से बाहर निकालेंगे। तो ये हमारे modak सेक कर एकदम तैयार हैं। ये देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं ये। ये खाने में भी बहुत ही टेस्टी हैं। मैंने आपको खोल कर दिखाती हूँ। ये देखिए अंदर से कितने टेस्टी हैं और सुंदर हैं, कितने ये देखिए Dry fruits से भरे हुए हैं। बहुत ही अच्छे बने हैं ये खाने में। आप भी इस तरीके से ज़रूर बनाइए। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.